नमस्कार, मैं हूं शिखा विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं Khabri Madhya Pradesh. तो चलिए चलते हैं आज की खबरों की ओर। भोपाल में घर घर पहुंचा रामलला प्राण प्रतिष्ठा समारोह का निमंत्रण। अयोध्या में 22 जनवरी को भगवान श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का समारोह आयोजित किया जा रहा है। इसको लेकर राम भक्तों द्वारा अयोध्या जाने के लिए आमंत्रित किया जा रहा है। मंगलवार को भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष एवं सांसद विष्णुदत्त शर्मा, मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और प्रदेश संगठन महामंत्री हितानंद ने भोपाल के अलग अलग कॉलोनियों में घर घर संपर्क कर लोगों को अक्षत देकर अयोध्या जाने के लिए आमंत्रित किया। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष शर्मा ने वार्ड 28 के अंबेडकर नगर में श्री राम भक्तों द्वारा चलाए जा रहे अक्षत वितरण गृह संपर्क अभियान में शामिल हुए। वहीं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने गोविंदपुरा विधानसभा क्षेत्र के वार्ड क्रमांक बहत्तर स्थित पारस धाम कॉलोनी भानपुर में घर घर जाकर अक्षत वितरित कर लोगों को अयोध्या जाने का आमंत्रण दिया। शाहजहांपुर कलेक्टर किशोर सान्याल को हटाया गया। मध्य प्रदेश के शाहजहांपुर के ट्रक ड्राइवरों को औकात दिखाने वाले कलेक्टर किशोर सान्याल पर गाज गिरी। मुख्यमंत्री मोहन यादव ने सान्याल को शाहजहांपुर से हटा दिया है। उनकी जगह नरसिंहपुर कलेक्टर रिजू बाफना को शाजापुर भेजा है। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि यह सरकार गरीबों की सरकार है, सबके काम का सम्मान होना चाहिए और भाव का भी सम्मान होना चाहिए। शाहजहांपुर कलेक्टर किशोर सान्याल को हटाया गया है। रात 11 बजे के बाद नहीं खोले जा सकेंगे दुकान। जिला प्रशासन भोपाल के निर्देश जारी किए हैं कि भोपाल शहर में आज रात से 11 बजे के बाद व्यावसायिक प्रतिष्ठान दुकान नहीं खोले जा सकेंगे। अस्पताल एवं मेडिकल इससे मुक्त रहेंगे। जिला प्रशासन द्वारा इस निर्देश से अवगत कराने में अनाउंसमेंट भी कराया जा रहा है। निर्देश का पालन न होने पर दुकान सील करने की कार्यवाही की जाएगी। दो दिन बाद मध्य प्रदेश में सामान्य हुआ जनजीवन। हिट एंड रन कानून के खिलाफ हड़ताल खत्म। हिट एंड रन कानून के खिलाफ पिछले दो दिनों से चल रही बस ट्रकों की हड़ताल खत्म हो चुकी है। देर रात हड़ताल खत्म होने से जनजीवन फिर सम्मान हो गया है। आज सुबह से यात्री bus, school bus, truck, city bus फिर से सड़कों पर दौड़ने लगी हैं। हड़ताल की वजह से जनजीवन बुरी तरह से प्रभावित हुआ। हिट एंड रन से जुड़े कानून के विरोध में नववर्ष के पहले दिन सोमवार से ड्राइवर हड़ताल कर रहे थे। हड़ताल के चलते जहां यात्री बसों को बस स्टैंड पर खड़ा कर दिया गया था, तो वहीं हाईवे पर ट्रकों के पहिए थम गए थे।
द्वारका एवं शिरडी यात्रा के लिए रवाना होगी आईआरसीटीसी की भारत गौरव पर्यटक ट्रेन। रेल मंत्रालय ने देश के विभिन्न भागों से भारत सरकार द्वारा परिकल्पित देखो अपना देश और एक भारत श्रेष्ठ भारत की पर्यटन अवधारणाओं को बढ़ावा देने के उद्देश्य से भारत गौरव पर्यटक ट्रेनों का संचालन शुरू किया। भारतीय रेलवे भारत को अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू क्षेत्र में एक आकर्षक गंतव्य के रूप में प्रदर्शित करने के लिए हमेशा प्रतिबद्ध रहा है। भारतीय रेल की इन थीम आधारित ट्रेनों की परिकल्पना घरेलू पर्यटकों के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय पर्यटकों को भी भारत की समृद्ध सांस्कृतिक और धार्मिक विरासत से अवगत कराने हेतु की गई है। शहीद भवन में हुआ प्रेम पतंगा का प्ले। भोपाल के शहीद भवन में हुआ इस साल का पहला थिएटर प्ले प्रेम पतंगा, जो कि विहान ग्रुप वर्क्स के ओर से प्रस्तुत किया गया था, जिसे कई कलाकारों ने मिलकर एक बेहतरीन नाटक का रूप दिया। इस कहानी में एक दिल्ली के पत्रकारिता कॉलेज के दो प्रेमियों की कहानी दिखाई गई। साथ ही दिखाया गया कॉलेज के बच्चों का सफर, मनोरंजन और प्रेम से भरपूर नाट्य रूपांतरण। प्रेम पतंगा के नाट्य रूपांतरण परिकल्पना एवं निर्देशन करने वाले सौरभ आनंद थे। वहीं यह कहानी विमल चंद्र पांडे द्वारा लिखी गई थी। इस प्ले ने अंत तक ऑडियंस को खूब आनंदित भी किया।
तो ये थी आज की खास खबरें। आगे जुड़े रहिए Khabri के साथ, क्योंकि Khabri की है हर खबर पर नज़र।